हेलो माय डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बच्चों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, दैट इज PROBABILITY। लेकिन बच्चों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले यहाँ पर थोड़ा सा हम बेसिक जान लेते हैं कि व्हाट इज द PROBABILITY और जो छोटे-छोटे टर्म्स होते हैं उनका मतलब क्या होता है। बच्चों, सिंपल भाषा में समझाता हूं कि व्हाट इज द PROBABILITY। जब आप क्रिकेट खेलने जाते हो तो खेल शुरू होने से पहले टॉस होता है और उसमें हेड या फिर टेल आता है। तो बच्चों, इस केस में जब आप टॉस करते हो, सिक्के को उछाल रहे हो, तो इस एक्सपेरिमेंट को कहते हैं ट्रायल। और जब हेड या फिर टेल आ जाता है टॉस करने के बाद, तो इसे कहते हैं आउटकम ऑफ दैट ट्रायल। यानी सिक्के को उछालने के बाद हेड या फिर टेल जो भी आया है उसी को हम कह रहे हैं इवेंट। बच्चों, एक और एग्जांपल देता हूं। आप सभी ने लूडो तो जरूर खेला होगा। लूडो खेलते टाइम जब आप डाई को फेंकते हो, उछालते हो, तो आपको नहीं पता होता वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा या फिर सिक्स आएगा। जब आप डाई को फेंकते हो, उछालते हो, तो इसे कहते हैं ट्रायल। और जब बच्चों डाई को उछालने के बाद one, two, three, four, five या फिर सिक्स आता है, तो इसे ही कहते हैं आउटकम ऑफ दैट ट्रायल या फिर इवेंट हम बोल सकते हैं। अगर आप इसको डिफाइन करना चाहते हैं व्हाट इज द PROBABILITY, तो आप इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, the chance some event will happen, यानी कि यहाँ पर चांसेस हैं कि वो इवेंट होगा। ठीक है, आप इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं, favourable outcomes upon possible outcomes. हम यहाँ पर ले लेते हैं एक छोटा सा एग्जाम्पल। ओके, यहाँ पर हम कॉइन का एग्जाम्पल ले लेते हैं। बच्चों, मान लीजिए कॉइन वाले केस में आपसे पूछा है कि कॉइन उछालने के बाद हेड आने के चांसेस क्या होंगे। तो देखिए यहाँ पर पॉसिबल आउटकम क्या होंगे बच्चों, दो ही तो होंगे, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। ओके, तो हेड आने के जो चांसेस होंगे कितने होंगे, वन बाई टू। मेरी बात आ गई समझ में? ये आपका एक ट्रायल है। ओके, तो यहाँ पर आप लिख देंगे P of A is equal to one by two. In the same manner अगर आपसे पूछा जाए कि टेल आने के क्या चांस होंगे जब एक कॉइन को उछाला जाता है, तो बच्चों दो ही तो आपके यहाँ पर आउटकम होंगे, या तो हेड होगा या फिर टेल होगा। ओके, तो फेवरेबल आउटकम आपका टेल ही होगा एक। Okay, that means one upon possible outcome, तो पॉसिबल आपके या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, तो दो हो गए आपके आउटकम। ठीक है, तो इस तरीके से आपको निकालनी होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से वर्ड्स को हम यूज करते हैं। ओके, Chances, most probably, likely, probably, okay. बच्चों एक और रियल लाइफ एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आप अपनी बस का वेट कर रहे हो बस स्टॉप पर, ओके, तो उस बस के आने के कितने कितने चांसेस होंगे? आपको बताना है कि आपके बस के आने के कितने चांसेस होंगे, या तो बस आएगी या फिर नहीं आएगी। तो बस के आने के चांस कितने होंगे? ऑब्वियसली वन बाई टू, क्योंकि इस केस में जो आपका इवेंट है, आउटकम है, वो कितने हैं? दो हैं, या तो आएगी या फिर नहीं आएगी। ओके, तो उसका आंसर कितना होगा? What are the chances, what is the probability? One by two. Okay, मेरी बात आ गई समझ में? तो बच्चों आई होप आपको बेसिक समझ में आ चुका होगा कि ट्रायल क्या होता है, इवेंट क्या होता है, किस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं with the help of examples, okay, और किस तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब बच्चों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। उन सभी कंसेप्ट को अब यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। A coin is tossed thousand times with the following frequencies. Head आपका 455 टाइम्स आया है, टेल आपका 545 टाइम्स आया है। Compute the probability for each event, यानी कि हेड और टेल के लिए दोनों के लिए आपको क्या निकालना है? प्रोबेबिलिटी। अब बच्चों मैंने आपको बताया था कि ट्रायल क्या होता है, इवेंट क्या होता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए टोटल ट्रायल कितना है, थाउजेंड, यानी कि कॉइन को हजार बार हमने टॉस किया है, ओके, जिसमें से हेड कितनी बार आया है, 455 टाइम्स, टेल आया है 545 टाइम्स। यहाँ पर आपको हेड और टेल के लिए दोनों के लिए निकालना है व्हाट इज द probability. अब देखिए आपको मालूम है कि नंबर ऑफ हेड आपका इतना है, टेल इतना है, तो यहाँ पर देखिए ए हमने मान लिया इवेंट आपका हेड के लिए है और बी आपका टेल के लिए है, तो यहाँ पर हम फाइंड कर लेंगे प्रोबेबिलिटी। तो देखिए इसका क्या होता है, मैंने आपको बताया था फॉर्मूला नंबर ऑफ हेड्स, ठीक है। अगर हम बात करें सिर्फ हेड्स की, फॉर ईच इवेंट पूछ रहा है, तो आप यहाँ पर इंडिविजुअल निकाल लेंगे, number of head upon total trials, okay, that means 455 upon thousand is equal to 0.455, okay. अब देखिए इसी तरीके से आप निकाल लेंगे टेल्स के लिए, तो यहाँ पर हम निकाल लेंगे इंडिविजुअल टेल्स के लिए, ओके। तो यहाँ पर जो फेवरेबल आउटकम है टेल के लिए वो आपको मालूम है, ठीक है, 545 है और टोटल ट्रायल से आपको डिवाइड करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया नंबर ऑफ टेल जितनी बार आया है अपॉन टोटल ट्रायल्स, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर आ गया the probability for the tail and the probability for the head. और हाँ बच्चों एक बात और ध्यान रखना, आपके जितने भी इवेंट हैं उनकी जितनी भी प्रोबेबिलिटी निकल के आई है, ठीक है, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो आपके पास वन आना चाहिए।